Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज जो वीडियो होगी आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही जो प्यारी सी अपडेट है वो लेकर आ चुका हूँ। यानी कि आज की जो आपकी ईएसआई की तरफ से आपको यहाँ पर जो परमानेंट वैकेंसी आपको दी गई है, स्टाफ नर्स की आपकी पोस्ट रहेगी, ठीक है। तो वैकेंसीज के बारे में कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आप सभी को यहाँ पर देने वाला हूँ कि कहाँ के पोस्ट है, कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट और जो सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसके अंदर आपको कोई भी एग्ज़ाम है वो एग्ज़ाम आपको नहीं देना है, ठीक है। यानी कि बिना कोई एग्जाम के आपके यहाँ पर जो वैकेंसी है वो करवाई जाएगी और यही आपके लिए सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे अपॉर्चुनिटी वाली जो बात है वो आपके रहने वाली है। तो सभी साथियों से निवेदन है, वीडियो को आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। बाकी आपको रेगुलरली इस चैनल के माध्यम से ऑल ओवर इंडिया की जितनी भी नर्सिंग की अपडेट है सारी आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी। तो government of the West Bengal देख लीजिएगा, आपको वैकेंसी दी गई है, इंटरव्यू के आधार पर आपकी जो पोस्ट है वो रहने वाली है। इसके अंदर आपको स्टाफ नर्स ग्रेड सेकंड की जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। इसमें देख लीजिएगा वैकेंसीज कितनी रहने वाली है, 109 पोस्ट आपके यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। असेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में अगर मैं डिस्कस करके बताऊँ आप सभी को कि इस वैकेंसी की असेंशियल क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, तो जीएनएम कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई कर पाएंगे, बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई कर पाएंगे, यानी कि जीएनएम और इससे अबाउ जितने भी कैंडिडेट हैं जो नर्सिंग का कोर्स कर रखा है वो कैंडिडेट क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को यहाँ पर इजीली आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर आपको सारी चीज़ दी गई है। एज लिमिट के बारे में डिस्कस करूँ तो मिनिमम एज लिमिट आपको 18 ईयर दी गई है, मैक्सिमम एज लिमिट आपको 39 ईयर दी गई है, ठीक है। इनके 18 से उनचालीस ईयर आपकी क्या रहने वाली है, यहाँ पर एज लिमिट है वो आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। GNM candidate, BSc nursing candidate, post BSc nursing candidate, सभी कैंडिडेट क्या कर पाएंगे, इस वैकेंसीज को अच्छे से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अप्लाई करने के लिए आपको किस प्रकार से एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिशन करना होगा वो देख लीजिए। Interesting candidate having the request qualification request to appear walk in interview the fill up forms and original documents. आपको जिस डेट यानी कि जो डेट आपको दी गई है किसके लिए, इंटरव्यू के लिए, इंटरव्यू के लिए आपको जो डेट दी गई है उस डेट के ऊपर आपको क्या करना है, अपने डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, साथ में अपना रिज्यूम वगैरह सारी चीज़ इंटरव्यू के टाइम ही आपको लेके जानी है। बाकी अलग से आपको कुछ भी यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह को अप्लाई नहीं करना है। यहाँ पर देख लीजिएगा, application made in the prescribe format available, यानी कि आपका एप्लीकेशन का वो फॉर्मेट है वो आपका अवेलेबल है। इसकी official website W W dot E S I W B dot G O V dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको दी गई है। इसका जो फॉर्मेट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्मेट आपको मैं दिखा दूंगा। इससे पहले आपको बता दूं उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें आपको ऐड करनी है, फोटोकॉपी आपको ऐड करनी है, डॉक्यूमेंट्स कौन से ऐड। सबसे पहले एज प्रूफ सर्टिफिकेट यानी कि टेंथ की मार्कशीट आपकी होनी चाहिए, ट्वेल्थ की मार्कशीट आपकी होनी चाहिए। अगर आपने जीएनएम किया तो जीएनएम ट्रेनिंग ईच ईयर आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए, ठीक है। बीएससी किया तो बीएससी की आपकी मार्कशीट होनी चाहिए। जीएनएम का पास सर्टिफिकेट यानी कि आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए, रेजिडेंस का प्रूफ होना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके पास क्या होनी चाहिए, अवेलेबल होनी चाहिए।
उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिएगा the candidate को रजिस्ट्रेशन की यहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी। ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में चर्चा करूँ तो W W dot E S I W B dot G O V dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। आपको जितनी भी छोटी सी छोटी अपडेट है सारी आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही मिलेंगी या फिर हमारे चैनल से आपको मिलेंगी। तो आप चैनल को क्या कर लें, सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको टाइम से सारी अपडेट यहाँ पर ऐसे ही मिलते रहेंगे। इंटरव्यू आपका कहाँ रहने वाला है, the candidate should appear before the interview, यानी कि इंटरव्यू और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको ई एस आई स्कीम जो G B block sector third Salt Lake Kolkata आपका क्या रहने वाला है, इंटरव्यू आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, आपका इंटरव्यू कब रहेगा ये देख लीजिएगा। जिनका नाम यानी कि यहाँ पर इंटरव्यू आपको नेम वाइज दिया गया है, इस चीज़ का ध्यान रखना, जिसका नाम ए से डी है उनका अलग डेट को, ई एल यू जेड वालों का अलग डेट को, एम ओ का अलग डेट को, जिनका पहला अक्षर इन नामों से शुरू होता है। तो 31 जुलाई को आपका ए से लेके और डी तक के नाम है उनका सबका इंटरव्यू होगा। उसके बाद में 1 अगस्त को आपका ई एल यू जेड वालों का नाम जिनका नाम शुरू होता है उनका इंटरव्यू होगा। उसके बाद 2 अगस्त को आपको एम और ओ वालों का इंटरव्यू होगा। 3 अगस्त को आपको पी और आर वालों का, और 4 अगस्त को आपको एस और टी। इस प्रकार से आपका क्या रहेगा, यहाँ पर जो इंटरव्यू है वो इंटरव्यू आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ये आप देख लीजिएगा। आपको एप्लीकेशन का जो फॉर्मेट है वो फॉर्मेट भी आपको यहाँ पर अवेलेबल कराया, कराया गया है कि आपका फॉर्मेट क्या रहने वाला है। तो इसमें आपको पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो लगानी है, अपना नेम लिखना है, फादर्स नेम लिखना है, ठीक है, अपना परमानेंट एड्रेस आपको यहाँ पर लिखना होगा। उसके बाद में एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखना, मेल और मोबाइल नंबर आपको ये दोनों चीज़ आपको बिल्कुल करेक्ट लिखनी है, इनमें आपको कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है। ये दोनों चीज़ आपको बिल्कुल करेक्ट लिखनी है, मेल और मोबाइल नंबर। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, उसके बाद में आपने कोर्स क्या है उस कोर्स की आपको डिटेल लिखनी है। ठीक है, First year, second year, third year के अंदर आपने कौन कौन से मार्क लिए जीएनएम के अंदर, वो सारी अपडेट आपको यहाँ पर देनी होंगी। उसके बाद में अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस लगा सकते हैं, अगर कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो अदर क्वालिफिकेशन भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। ये सारी चीज़ें लगाने के बाद आपको सिग्नेचर यहाँ पर करने हैं, पहले और डेट आपको यहाँ पर लिखनी है। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर क्या होंगी लिखनी पड़ेंगी। और ये आपका एप्लीकेशन का फॉर्मेट रहेगा, इस फॉर्मेट को आपको फ्लिप करके वहाँ पर आपको क्या होगा, जमा कराना होगा। ठीक है, इसके अंदर यह आपकी क्या रहती है, स्टाफ नर्स की पोस्ट है, बहुत ही शानदार पोस्ट है। ई एस आई हॉस्पिटल की तरफ से आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपको दी गई है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप सभी के लिए यही रहेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट यानी कि वीडियो को लास्ट के अंदर आपको बता दूं, यहाँ पर वेस्ट बंगाल का आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट चाहिएगा। इस चीज़ को आप बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर डब्ल्यू बी यानी कि वेस्ट बंगाल का रजिस्ट्रेशन नर्सिंग काउंसिल का आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की यहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी, तो वो आपको यहाँ पर लगाना होगा। ठीक है, तो ये आपकी वैकेंसीज थी। स्टाफ नर्स की पोस्ट है, 109 पोस्ट है, सैलरी आपकी बहुत ही अच्छी खासी है। ई एस आई हॉस्पिटल की तरफ से वैकेंसी आपको प्रोवाइड की गई है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, अगर वैकेंसी की अपडेट अगर इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना है। साथ में आपको क्या करना होगा, वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा, अपने ग्रुप्स के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे सभी को इस वैकेंसीज के बारे में पता लग सके। और साथ में चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करते रहिए, प्यार करते रहिए। आपको ऑल ओवर इंडिया की सारी अपडेट यानी कि नर्सिंग से रिलेटेड आपकी जितनी भी अपडेट है आपको इस चैनल के माध्यम से रेगुलरली मिलती रहेंगी। और एक सबसे बड़ी न्यूज़ आपको बता दूं, यहाँ पर नॉर्सेट सेवन के अंदर जितनी भी आपकी पोस्ट यहाँ पर इंक्लूड की गई है, यानी कि जिस कुछ यहाँ पर हॉस्पिटल न्यू हॉस्पिटल ऐड हुई हैं, उन सारी डिटेल कल आपको डिटेल वीडियो यहाँ पर देखने को मिलेगी इस चैनल के माध्यम से कि नॉर्सेट सेवन के अंदर कितनी पोस्ट आने वाली है और कौन कौन सी पोस्ट इसके अंदर ऐड की जाएंगी, वो फुल डिटेल आपको कल मिलेगी। तो कल आप इसको क्या करना है, इस चैनल को आपको विजिट करना है और आपको देखना है, आपको सारी अपडेट, पूरी अपडेट कंफर्मेशन आपको मिलेगी। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ। Thank you so much.